Hello everyone, my name is Sushant Singh and you are watching aggarwalclasses. आज मैं आपको time मैनेजमेंट की टेक्निक्स बताने वाला हूं और उस टेक्निक की सहायता से आप अपने time को बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो। तो this video is not only for students but also for the professionals, जो वर्किंग professionals हैं उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं एक बेसिक सा मैथ्स से आपको समझाने की कोशिश करूंगा और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है ये सेशन। तो देखिए, पहले हम, आपने एक्स एक्सिस का नाम तो सुना ही होगा, तो हम एक्स एक्सिस पे प्लॉट करते हैं इम्पॉर्टेंट को, मतलब जो वर्क हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है उसको हम एक्स एक्सिस पे प्लॉट करते हैं। फिर हमारे पास वाई एक्सिस आता है, वाई एक्सिस पे हम इसेंशियल वर्क्स को प्लॉट करेंगे। तो आप बोलोगे सर इंपॉर्टेंट और इसेंशियल में क्या डिफरेंस है? तो इंपॉर्टेंट वो होता है जैसे आज मुझे आज असाइनमेंट सबमिट करना है एंड it is due 11:59, तो मुझे आज तो ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट वर्क है। बट मुझे पाइथन सीखना है, पाइथन सीखना है या फिर मेरा एग्ज़ाम छः महीने बाद है या फिर मेरा एग्ज़ाम दो महीने बाद है, तो वो इसेंशियल तो है बट आज के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हमें प्रायोरिटाइज करना होगा कि कौन सा काम इंपॉर्टेंट है, कौन सा काम इसेंशियल है। तो हम क्या करते हैं, हम पहले प्लॉट कर लेते हैं। तो हमने बोला एक्स एक्सिस पे इंपॉर्टेंट एंड वाई एक्सिस पे हमारा इसेंशियल। तो अब चलो क्वाड्रेंट का आइडिया तो सबको होगा ही। फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या आएगा, plus plus, that mean important comma essential. Second quadrant की बात करें तो क्या आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में आएगा not important because negative comma positive. तो नेगेटिव that mean important का negative, that mean not important comma essential. Now talking about the third quadrant, in the third quadrant both, that mean not important, not essential. Now talking about the fourth quadrant, fourth quadrant consist of plus comma minus, that mean जो हमारा प्लस वाला आएगा वो आएगा क्या, important comma not essential, because plus minus is there. तो हमने पहले कैटेगराइज कर लिया। अब बोलोगे सर इसको कहाँ बनाएं, इसको आपको ए फोर सीट पे डेली बनाना है। लाइक you है, आप डायरी लिखते होगे या फिर आपके पास पेजेज होंगे, तो हर दिन ये वाला क्वाड्रेंट आपको बनाना है because you have to manage your time. तो हम क्या करते हैं, अब पहला वाला क्वाड्रेंट में क्या आने वाला है और कितने आवर इसको हम देने वाले हैं वो डिसाइड करते हैं। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में हम ज़्यादा time अपना इन्वेस्ट करेंगे 5 आवर, because first quadrant में वैसे वर्क आ रहे हैं जो इम्पॉर्टेंट है और इम्पॉर्टेंट के साथ साथ इसेंशियल भी है। फिर हम सेकंड क्वाड्रेंट की बात करें तो सेकंड क्वाड्रेंट में वैसे वर्क आ रहे हैं जो कि नॉट इम्पॉर्टेंट है और इसेंशियल है, तो उसको हम देने वाले हैं 3 आवर। फर्स्ट क्वाड्रेंट को मैंने दिया 5 आवर, सेकंड क्वाड्रेंट को मैंने दिया 3 आवर। थर्ड क्वाड्रेंट में क्या आ रहा है, न तो भाई वो इम्पॉर्टेंट है न तो वो इसेंशियल है, मतलब बेकार काम है। लाइक मुझे आज नेटफ्लिक्स देखना है, आज क्रिकेट खेलने जाना है, आज मुझे फ्रेंड से बात करनी है, तो ये ना तो इम्पॉर्टेंट है ना ही इसेंशियल है। ये इंपॉर्टेंट में आता है क्या? इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं इसेंशियल है। लाइक मुझे नेटफ्लिक्स देखना है, अगर मैं नेटफ्लिक्स नहीं देखूंगा तो मर जाऊंगा, ऐसा कुछ तो होने नहीं वाला। तो ये वाला हमारा नॉट इंपॉर्टेंट नॉट इसेंशियल में आता है। बट ऐसा नहीं है कि हम जीना छोड़ देंगे, तो हम इसे भी देंगे टू आवर्स डेली। फिर हम आते हैं अपने फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो वहाँ आएगा important and not essential work. तो इम्पॉर्टेंट वाले वर्क की बात करें और उसको फिर देने वाले हैं हम three hour. Mean I have categorized five hour, three hour, two hour and three hour. Now अब हम देने वाले हैं, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में मैंने बोला फाइव आवर देंगे। लाइक like, जो काम इंपॉर्टेंट है और इसेंशियल भी है। लाइक like, मेरे को आज असाइनमेंट सबमिट करना है because it is due eleven fifty nine today, या फिर मुझे ये वाला टॉपिक कंप्लीट करना है बिकॉज कल सुबह टेस्ट है या फिर आज ही टेस्ट है, तो ये हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी होगा। तो हमारा इसमें कौन से वर्क आएंगे, जो इंपॉर्टेंट होंगे, जो इसेंशियल होंगे। तो हमें इसको क्या करना है, तो आपको क्या करना है, सब कोई का अलग डिफरेंट हो सकता है because for a student first quadrant different हो सकता है, for a professional first quadrant different हो सकता है, सेकंड क्वाड्रेंट डिफरेंट हो सकता है। बट आ, मैं आ, आपको एक तरीका बता रहा हूँ, एक आइडिया बता रहा हूँ कि how you can manage your time. Even every student, every working professional have different first, second, third and fourth quadrant. So हम बात करते हैं फर्स्ट में, तो क्या था, इंपॉर्टेंट था और इसेंशियल था। तो आपको कैटेगराइज कर लेना है। जैसे मेरे लिए अगर मैं अपना एग्जाम्पल लेकर बताऊं तो मेरा जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा, तो मुझे लाइक मेरा कल एग्ज़ाम है अगर बाय द वे, तो मैं आज कल वाले एग्ज़ाम के लिए ज़्यादा पढ़ूंगा और तो उसके लिए मैं ज़्यादा time दूंगा। फिर सेकंड क्वाड्रेंट में आते हैं, जो कि सेकंड क्वाड्रेंट में वैसे वर्क आते हैं जो कि इम्पॉर्टेंट नहीं है, नॉट इम्पॉर्टेंट कॉमा इसेंशियल, क्योंकि वाई पे मैंने इसेंशियल को रखा है इसीलिए। तो इसेंशियल लाइक मुझे पाइथन सीखना है ताकि अच्छा प्लेसमेंट हो, तो मुझे मतलब लैंग्वेज में काफ़ी ग्रिप हो, तो इसके लिए वो इसेंशियल तो है, language essential for everyone, Python, Java, तो वो वाला इंपॉर्टेंट तो है, बट मैं उसको मतलब आज ज़रूरी नहीं है, मतलब बट उसको मैं time दूंगा, इसलिए उसको थ्री आवर दिया। तो मैंने उसको रखा सेकेंड, सेकेंड क्वाड्रेंट में। Now talking about the third quadrant. Third quadrant में ना तो इंपॉर्टेंट है ना तो इसेंशियल है। लाइक मुझे आज आ, क्रिकेट मैच की हाईलाइट देखनी है इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका या फिर इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, तो ये ज़रूरी नहीं है ना। आ, क्या आप क्रिकेट मैच नहीं देखोगे तो क्या कुछ प्रॉब्लम होने वाली है? नहीं होने वाली। तो मे बी किसी और के लिए हो भी सकती है, लाइक बहुत दूसरे लोगों के लिए, but not for us, not for student, not for professional. तो हम इसको थर्ड क्वाड्रेंट में रखेंगे। बट ऐसा नहीं है कि हम जीना छोड़ देंगे और ये वाला क्रिकेट मैच नहीं देखेंगे कि या फिर मूवीज़ देखना छोड़ देंगे, नेटफ्लिक्स देखना छोड़ देंगे। उसके लिए भी मैंने दो आवर डिवोट किया, इसीलिए मैंने थर्ड क्वाड्रेंट में टू आवर रखा। Now talking about the fourth quadrant, अब हमारा आने वाला है इंपॉर्टेंट कॉमा नॉट इसेंशियल। मैंने वैसे वर्क जो इंपॉर्टेंट तो है बट इसेंशियल नहीं है, तो जैसे कि इंपॉर्टेंट तो है इसेंशियल नहीं, इसको भी देना है हमें थ्री आवर। तो हमने ऐसा डिवाइड कर लिया five three टू थ्री, तो टोटल इलेवन आवर हमारे पास अभी भी बचे हुए हैं। थर्टीन आवर हो गए, इलेवन आवर अभी भी बचे हुए हैं। तो eight hour for sleep sufficient. And talking about the three hour, तो three hour for your daily routines like खाना पीना, वॉट एवर, घूमना, इसमें बहुत सारी चीज़ें आप थ्री आवर में कर सकते हो। तो आपने देखा कितने अच्छे तरीक़ा से आपने अपने time को मैनेज कर लिया, आपने क्रिकेट भी खेल लिया, आपने नेटफ्लिक्स भी देख ली, आपने अपना आज के एग्ज़ाम का भी पढ़ लिया फाइव आवर, और अपकमिंग एग्ज़ाम जो कि आपका सेकंड क्वाड्रेंट में आने वाला है या फिर थर्ड फोर्थ क्वाड्रेंट में आने वाला है, तो वो वाला भी आपने थ्री आवर थ्री आवर पढ़ लिया। ऐसा जब आप पढ़ोगे ना डेली डेली डेली, तो आप neet हो, जेई हो, आईएएस हो, यूपीएससी हो, या फिर आप किसी भी स्टार्टअप में वर्क करना चाहते हो, या फिर आप किसी, आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, तो आप अपने कामों को अच्छे से हैंडल कर पाओगे। ओके, तो this is the video and if you like the video then good and thanks for watching.